हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक बहुत अच्छी कहानी पढ़ेंगे, जिसका नाम है ईमानदार लकड़हारा। बच्चों, जीवन में हम कितनी भी मुश्किलों में पड़ जाएँ, परंतु ईमानदारी से हमें कभी दूर नहीं होना चाहिए। हमेशा हमें ईमानदारी का साथ लेकर ही आगे बढ़ना चाहिए। इस कहानी में हमें यही सिखाया गया है। चलिए इसे पढ़ते हैं और इसकी शिक्षा को समझ लेते हैं। एक गरीब लकड़हारा तेज बहती नदी किनारे एक पेड़ की शाखा काट रहा था। अचानक उसकी कुल्हाड़ी उसके हाथों से फिसलकर नदी में गिर गई। उसके पास एक ही कुल्हाड़ी थी, इसलिए वह उसे वापस लाने के लिए नदी में कूद पड़ा, लेकिन वह उसे खोज नहीं पाया। तो बच्चों, एक लकड़हारा जिसके पास एक ही कुल्हाड़ी थी, वो लकड़ी काटते हुए पानी में गिर गई। लकड़हारा दुखी हो गया तथा जोर जोर से रोने लगा। उसका रोना सुनकर नदी के देव वहां आए। उन्होंने लकड़हारे से पूछा कि वह क्यों रो रहा है। लकड़हारे ने उन्हें बताया कि उसकी इकलौती कुल्हाड़ी नदी में गिर गई। अब वह अपनी जीविका कैसे कमाएगा। बेचारा लकड़हारा बहुत दुखी हो गया। उसकी एक ही कुल्हाड़ी थी, वो नदी में गिर गई। और उसके बाद नदी देव जब प्रकट हुए तो उसने उन्हें अपनी सारी कहानी बताई कि अब वह अपनी जीविका कैसे चलाएगा, कैसे कमाएगा और कैसे अपने परिवार का पेट पालेगा। उसकी बात सुनकर देव नदी में गए और तथा लोहे की कुल्हाड़ी के साथ बाहर आए। उन्होंने कहा, यह लो, मैं तुम्हारी कुल्हाड़ी ले आया। लकड़हारे ने कहा, नहीं देव, यह कुल्हाड़ी मेरी नहीं है, मैं इसे नहीं ले सकता। देव फिर नदी में गए। इस बार वह चांदी की कुल्हाड़ी के साथ वापस आए। उन्होंने वह कुल्हाड़ी लकड़हारे को दी, लेकिन इस बार भी लकड़हारे ने कुल्हाड़ी लेने से मना कर दिया, क्योंकि वह उसकी नहीं थी। इस बार देव पुनः नदी में गए तथा उसकी लोहे की कुल्हाड़ी लेकर वापस आए। लकड़हारा अपनी लोहे की कुल्हाड़ी देखकर बहुत खुश हुआ। उसने झट वह कुल्हाड़ी देव से ले ली और देव को धन्यवाद दिया। वह देव लकड़हारे से इतने प्रसन्न हुए कि उन्होंने लकड़हारे को सोने तथा चांदी की कुल्हाड़ी भी उसे उपहार स्वरूप प्रदान कर दी। तो देखा बच्चों, लकड़हारा बेहद ईमानदार था, इसलिए तो उसे अपनी लोहे की कुल्हाड़ी के साथ-साथ सोने और चांदी की कुल्हाड़ी भी उपहार स्वरूप मिल गई। तो इस तरह हमें भी कभी भी ईमानदारी का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। जीवन में हमेशा अच्छा ही होगा अगर हम ईमानदारी के साथ चलते रहेंगे।
उम्मीद करती हूँ बच्चों, इस कहानी से जो सीख मिली है उसे भी आप अपने जीवन में अपनाएंगे और इसी तरह आगे बढ़ते रहेंगे। अब आप इस पाठ का अभ्यास स्वयं कीजिए।